प्यारे छात्रों, आज का video है oxford basic English grammar से और exercise 9। और जैसे कि पता है आप लोग को, ये जो है kinds of noun से है और यहाँ पे कहा जा रहा है इनमें से कौन-कौन abstract noun है, यानी कि इनमें जो है कौन-कौन है भाववाचक संज्ञा। तो पहले आप ये जानिए कि भाववाचक संज्ञा होता क्या है। तो भाववाचक संज्ञा वही संज्ञा होते हैं जिससे हम केवल अनुभव कर सकते हैं, जिससे हम केवल अनुभव कर सकते हैं, उसे छू नहीं सकते और ना ही उसे देख सकते हैं, केवल अनुभव कर सकते हैं, वही होता है भाववाचक संज्ञा। तो यहाँ पे देखिए हमको जो है इसमें से छांट छांट कर भाववाचक संज्ञा को लिखना है। जैसे गुड, गुड मतलब अच्छा, तो ये भाववाचक संज्ञा नहीं है। अब देखिए गुडनेस यानी कि अच्छाई, तो गुडनेस अच्छाई यानी कि ये भाववाचक संज्ञा है। तो यहाँ पे लिखिए गुडनेस, क्या लिखिए गुडनेस, पहला लिखिए गुडनेस। दूसरा देखिए डार्कनेस यानी अंधेरापन, ये भी भाववाचक संज्ञा है, लिखिए डार्कनेस, डार्कनेस अंधेरापन। अब देखिए चाइल्ड बच्चा, तो ये जो है ये कॉमन noun है, ये भाववाचक संज्ञा नहीं है। अब देखिए चाइल्डहुड यानी बचपन, तो ये भाववाचक संज्ञा है, लिखिए चाइल्डहुड, चाइल्डहुड। अब देखिए ऑनेस्ट यानी ईमानदार, तो ये भाववाचक संज्ञा नहीं है। ऑनेस्टी ईमानदारी, ये भाववाचक संज्ञा है, लिखिए honesty, H O N E S T Y, honesty, ये एच जो है इसमें साइलेंट है, ठीक है। अब देखिए गोल्ड, गोल्ड ये मटेरियल noun है, इसको छोड़िए। ऑयल ये भी मटेरियल noun है, मिल्क मटेरियल noun है, फॉक्स ये जो है ये कॉमन noun है फॉक्स। लव, लव जो है ये जो है ये जो है abstract noun है, लव, लव लिखिए लव। अब देखिए काइंडनेस यानी कि दयालुपन, तो ये है, ये जो है ये abstract noun है, लिखिए काइंडनेस, काइंडनेस। फैमिली ये जो है ये कलेक्टिव noun है, इसको छोड़िए। शुगर मटेरियल noun है, इसको छोड़िए। चीनी, स्वीटनेस मिठास, ये जो है abstract noun है, लिखिए स्वीटनेस, स्वीटनेस। और स्वीट, स्वीट को छोड़िए, ये जो है ये मीठा हुआ स्वीट, और ये abstract noun नहीं है। इस तरह से एक टोटल जो है 1 2 3 4 5 6 7, 7 इसमें जो है abstract noun है।